बाइस आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो मारा Samsung Galaxy M15 5G phone की settings पे जाकर कैसे अपने Samsung Galaxy phone में app drawer को change कैसे कर सकते हैं और कैसे app drawer को बदल सकते हैं Samsung Galaxy phone में तो आज हम बताने वाले हैं तो वीडियो श्टार्ट कर लेते हैं तो आप देखते हैं आइकन शेओ हो रहे हैं तो simply swipe करते हुए settings पर जाना है तो click करते ही phone settings आपके phone में कुछ तरीक से open हो जाएगी तो आप कैसे app drawer को change कर सकते हैं तो simply आपको slide करना है और home screen पर चले जाना है तो home screen settings आजाएगा फिर आपको home screen layout पर जाना है जिससे आपने phone का drawer है चेंज कर सकते हैं और home screen डेर अपलाई करते हुए आपका home screen रवर है चेंज में आएगा देख सकते हैं कि आइकन अब ड्रोर में आ जाएंगे तो इस तरी आप ड्रोर को चेंज कर सकते हैं फोन में तो आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइकन सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में